नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड कैबिनेट का बड़ा फैसला, 18 लाख लोगों को मिलेगा फायदा। हेमंत सोरेन कैबिनेट की बुधवार को हुई बैठक में 25 प्रस्तावों पर मुहर लगी है। कैबिनेट ने कई महत्वपूर्ण फैसले लिए, जिसमें सबसे बड़ा फैसला यह है कि राज्य की सभी महिलाओं और एससी एसटी को अब 50 साल की उम्र में पेंशन दी जाएगी। इस फैसले का लाभ प्रदेश के 18 लाख लोगों को मिलेगा। कैबिनेट बैठक में जेपीएससी की अगली परीक्षा में बैठने वालों को सात साल की छूट दी गई है। कट ऑफ डेट एक अगस्त 2017 है। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत उन्नीस पथ बारह पुल के लिए 208 करोड़ रुपए जारी करने की स्वीकृति दी गई। गर्भवती महिलाओं को मातृ किट उपलब्ध कराने के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई। चौदह प्रकार के आइटम किट में रहेंगे। इस फैसले से छह लाख महिलाओं लाभान्वित होंगे। वहीं 140 मध्य विद्यालय को उच्च माध्यमिक विद्यालय में अपग्रेड होंगे। अब सभी राज्य कर्मियों को गृह निर्माण के लिए 60 लाख तक का लोन लेने की अनुमति दी गई। मार्जेंट का प्रावधान हटा दिया गया है। गृह निर्माण के लिए पहले 30 लाख की अनुमति दी जाती थी। वहीं शीतकालीन सत्र का अवसान का प्रस्ताव पर स्वीकृति दी गई। जानकारी के अनुसार बजट 9 फरवरी से 29 फरवरी तक सत्र आहूत किया गया है। इसके अलावा योगेंद्र प्रसाद को पिछड़ा राज्य वर्ग आयोग अध्यक्ष बनाए गए हैं। झारखंड को सामाजिक, शैक्षणिक और आर्थिक रूप से मजबूत करना हमारा लक्ष्य, सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि अजीम प्रेमजी फाउंडेशन एक विश्वसनीय संस्थान है। फाउंडेशन इटकी में विश्व स्तरीय अजीम प्रेमजी यूनिवर्सिटी 500 सैया वाला मेडिकल कॉलेज तथा स्कूल का निर्माण करेगा। इटकी में संस्थान पाँच हजार करोड़ रुपए निवेश करेगा। इस कार्यों से आने वाले समय में इटकी की पूरे देश में अलग पहचान होगी। मुख्यमंत्री बुधवार को इटकी के टीबी सेनेटोरियम मैदान में आयोजित विश्व स्तरीय Azim Premji university medical college और स्कूल निर्माण के शुभारंभ कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि वर्ष 2026 तक अजीम प्रेमजी विश्वविद्यालय एवं स्कूल में पठन पाठन का काम शुरू होगा। अजीम प्रेमजी फाउंडेशन के कार्यों की रोशनी दूर तक पहुंचेगी। कमजोर से कमजोर परिवार तक फाउंडेशन की सहायता पहुंचाने का कार्य प्रतिबद्धता के साथ किया जाएगा। झारखंड पैरामेडिकल संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के लिए आवेदन शुरू। झारखंड पैरामेडिकल संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। पैरामेडिकल स्टाफ के पच्चीस सौ बत्तीस पदों पर भर्ती के लिए आयोजित होने वाली इस परीक्षा के लिए आवेदन की प्रक्रिया 22 फरवरी तक चलेगी। इसलिए जिन कैंडिडेट को इस रिक्रूटमेंट एग्जाम के लिए अप्लाई करना है, वे आधिकारिक website J S S C dot N I C dot in पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीदवारों को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि अंतिम तिथि बीतने के बाद कोई फॉर्म स्वीकार नहीं किया जाएगा।
Cm Hemant आज आएँगे दुमका, गणतंत्र दिवस पर कल करेंगे झंडोत्तोलन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन गुरुवार को तीन बजकर चालीस मिनट पर हेलीकॉप्टर से दुमका पहुंचेंगे और यहां शुक्रवार को गणतंत्र दिवस के अवसर पर पुलिस लाइन परेड मैदान में आयोजित कार्यक्रम में शिरकत करेंगे। वे पुलिस लाइन परेड ग्राउंड में आठ बजकर पचास मिनट पर पहुंचेंगे और सलामी व परेड का निरीक्षण करने के उपरांत झंडोत्तोलन करेंगे। यहाँ परेड के बाद उनका भाषण होगा। वहीं झांकियां भी प्रदर्शित की जाएगी और परेड व झांकियों में से सर्वश्रेष्ठ को पुरस्कृत किया जाएगा। मुख्यमंत्री पुलिस लाइन से दस बजकर पचास मिनट पर राजभवन लौट आएँगे। वहां से वे दो बजकर दस मिनट पर दुमका हवाई अड्डा के लिए प्रस्थान करेंगे और हेलीकॉप्टर से रांची वापस लौट जाएँगे। गणतंत्र दिवस पर झारखंड का मौसम अपडेट। गणतंत्र दिवस पर झारखंड का मौसम कैसा रहेगा, इस पर भारतीय मौसम विज्ञान विभाग का अपडेट आ गया है। आईएमडी के रांची स्थित मौसम केंद्र ने बताया है कि अगले दो दिन में न्यूनतम तापमान में दो से चार डिग्री तक की गिरावट दर्ज की जाएगी, खासकर दक्षिणी और उससे सटे मध्य झारखंड में। इसके बाद तीन दिन तक तापमान में किसी बड़े बदलाव के संकेत नहीं है, यानी अगले तीन दिनों तक झारखंड में लोगों को शीतलहर से राहत नहीं मिलने वाली। मौसम विभाग ने अभी बताया है कि 25 जनवरी से 28 जनवरी तक राज्य में कोहरा छाया रहेगा, खासकर सुबह में। इसके बाद दिन में आसमान साफ हो जाएगा। मौसम शुष्क रहने का अनुमान है। झारखंड के दो आईपीएस सहित 55 पुलिस अफसर और कर्मी को दिया जाएगा पदक। गणतंत्र दिवस के अवसर पर झारखंड कैडर के दो आईपीएस सहित 55 पुलिस अफसर और कर्मी को पदक देकर सम्मानित किया जाएगा। इससे संबंधित आदेश पुलिस मुख्यालय आईजी मानवाधिकार द्वारा जारी कर दिया गया है। इनमें आईजी प्रभात कुमार, डीआईजी अनूप बिरथरे का नाम शामिल है। गांव चलो अभियान चार से झारखंड के हर गांव में जाएँगे प्रवासी भाजपा। प्रदेश भाजपा की ओर से गांव चलो अभियान का प्रारंभ चार फरवरी को होगा। यह अभियान पूरे राज्य में ग्यारह फरवरी तक चलेगा। भाजपा के प्रवासी कार्यकर्ता झारखंड के हर गांव में जाएँगे, वहां पर गरीब व पिछड़े वर्ग के लोगों से मिलेंगे, साथ ही उन्हें पार्टी से जोड़ने का काम करेंगे। पार्टी की ओर से प्रवासी कार्यकर्ताओं की सूची तैयार की जा रही है। इस अभियान में पार्टी के सभी राष्ट्रीय, प्रदेश, जिला, मंडल और बूथ स्तर के कार्यकर्ता शामिल होंगे। 24 घंटे गांव में ही रहकर अभियान को सफल बनाएँगे। इसको लेकर रविवार को प्रदेश भाजपा कार्यालय में गांव चलो अभियान की प्रदेश स्तरीय कार्यालय का आयोजन किया गया। कार्यशाला को संबोधित करते हुए प्रदेश भाजपा अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि भाजपा सरकार गांव, गरीब, किसान, दलित, वंचित को समर्पित रही है। अंडों के गणित में उलझा आंगनवाड़ी केंद्र के बच्चों का पोषाहार। झारखंड के आंगनवाड़ी केंद्रों में बच्चों और महिलाओं के पोषाहार में अंडा शामिल करने की योजना अधर में लटकी हुई है। वर्ष 2019 में ही सरकार की घोषणा थी कि आंगनवाड़ी केंद्रों में सप्ताह में पाँच दिन अंडों का वितरण किया जाएगा। राज्य के अड़तीस हज़ार चार सौ बत्तीस आंगनवाड़ी केंद्र में इस योजना को पहुंचाना था, लेकिन इस मामले में पेच फंसा है। विभाग तय नहीं कर पा रहा है कि अंडों की खरीद सहियाओं के माध्यम से की जाए या सप्लायर का चयन किया जाए।
सेविका सहायिका के ज़रिए खरीद में विभाग को वित्तीय अनियमितता की आशंका है। विभाग को अंदेशा है कि बिना खरीद के भी फर्जीवाड़ा हो सकता है। वहीं कई सुदूर इलाके में आंगनबाड़ी केंद्रों में स्थानीय स्तर पर अंडे की उपलब्धता संभव ही नहीं हो। वहीं बड़े सप्लायर से अंडे की आपूर्ति आंगनबाड़ी केंद्रों तक करना भी खर्चीला है। विधायक बसंत सोरेन ने दिखाई दुमका पटना एक्सप्रेस को हरी झंडी। झारखंड की उप राजधानी दुमका बुधवार से बिहार की राजधानी पटना तक के सीधे रेल सेवा से जुड़ गया है। दुमका रेलवे स्टेशन से अठारह तीन सौ तैंतीस दुमका पटना एक्सप्रेस को स्थानीय सांसद सुनील सोरेन, गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे, दुमका के विधायक बसंत सोरेन और डीआरएम चेतनानंद सिंह ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस दौरान सांसद सुनील सोरेन ने इस ट्रेन की सौगात देने के लिए क्षेत्र की जनता की ओर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी व रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव के प्रति आभार जताया। इस अवसर पर अपने संबोधन में गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने कहा है कि विकास के मामले में दुमका ही नहीं, पूरा संताल परगना उपेक्षित रहा है। सांसद आदर्श ग्राम योजना आठ जिलों में एक भी योजना पूरी नहीं। सांसद आदर्श ग्राम योजना के तहत राज्य के आठ जिलों में एक भी योजना पूरी नहीं हुई है। इनमें बोकारो, चतरा, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, हजारीबाग, खूंटी और पश्चिमी सिंहभूम शामिल हैं। इन आठों जिलों में से चार में तो सांसद आदर्श ग्राम योजना के तहत एक भी योजना नहीं ली गई थी। सांसद आदर्श ग्राम योजना के तहत हर सांसद को 2024 तक अपने अपने क्षेत्र की पाँच ग्राम पंचायतों को चुनकर उन्हें विकसित करना था। इन चुनी गई ग्राम पंचायतों को कुछ इस तरह विकसित करना था ताकि दूसरी ग्राम पंचायतें इससे प्रेरित हो सके। योजना को दो चरणों में पूरा करना था। पहला चरण 2014 से 18 और दूसरा चरण 2019 से 24 निर्धारित किया गया था। पहले चरण की उपलब्धि 70 प्रतिशत रही, जबकि दूसरे चरण में अब तक की उपलब्धि सिर्फ़ 36 प्रतिशत ही है। दुमका में अज्ञात बीमारी से सैकड़ों कबूतर की मौत। दुमका के सरैयाहाट प्रखंड में अज्ञात बीमारी से कबूतरों की मौत का मामला सामने आने से लोग दहशत में है। जानकारी के अनुसार पिछले तीन दिनों में सैकड़ों कबूतरों की मौत हो चुकी है। कबूतरों की मौत कैसे हो रही है, इसके बारे में कोई भी कुछ बोलने को तैयार नहीं है। मरने वाले सभी कबूतरों में से एक ही लक्षण दिखाई दे रहे हैं। पतला बीट के बाद कबूतर ज़मीन पर धड़ाम से गिर पड़े हैं। इसके बाद तड़प तड़प कर मौत हो जाती है। बुधवार को सरैयाहाट स्थित सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के समीप दर्जनों मरे हुए कबूतर देखे गए। स्वास्थ्य कर्मियों के द्वारा इसकी जानकारी प्रखंड पशु चिकित्सा पदाधिकारी को दी गई। जामताड़ा में रैयतों ने मुआवजे की मांग पर सात घंटे सड़क किया जाम। जामताड़ा के कर्माटांड के कसियाटांड के समीप जामताड़ा लहजोरी सड़क आक्रोशित रैयतों ने बुधवार की शाम जाम कर दिया। रैयतों ने सात घंटे तक सड़क जाम रखा। मुआवजे राशि देने के आश्वासन के बाद जाम हटाया गया।
आक्रोशित रैयतों ने कहा है कि पदाधिकारियों के टाल मटोल रवैया से तंग आकर काशी टांड व रघुनाथपुर गांव के सैकड़ों आदिवासी महिला पुरुष हाथ में लाठी डंडा तीर धनुष डुगडुगी लेकर सड़क जाम किया। उन्होंने कहा है कि वर्ष 2014 से जामताड़ा लहजोरी सड़क निर्माण प्रारंभ हुआ। इस बाबत उन लोगों का जमीन अधिग्रहण किया गया। आसपास के कई गांवों के लोगों को मुआवजा दे दिया गया, परंतु उन लोगों को मुआवजा नहीं मिला है। झारखंड के शिक्षक विशिष्ट अतिथि के रूप में होंगे शामिल। झारखंड प्रदेश के दुमका जिला के जरमुंडी प्रखंड के आदिवासी बहुल सुदूर ग्रामीण क्षेत्र में स्थित डुमरथर विद्यालय के शिक्षक डॉक्टर सपन कुमार 26 जनवरी को इस बार नई दिल्ली के कर्तव्य पथ पर पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह में विशिष्ट अतिथि होंगे। उन्हें वीआईपी गैलरी में अपने परिवार के साथ बैठकर गणतंत्र दिवस की परेड देखने का निमंत्रण केंद्र सरकार की ओर से मिला है। साथ ही 26, 27 एवं 28 जनवरी को बतौर विशेष मेहमान अलग अलग कार्यक्रमों में नई दिल्ली में भाग लेंगे। बता दें कि ब्लैक बोर्ड मॉडल के जनक शिक्षक डॉक्टर सपन कुमार मन की बात कार्यक्रम के सौवें एपिसोड में भी दिल्ली में आयोजित विशेष कार्यक्रम में शामिल हुए थे। बंगाल के बाद झारखंड में भी इंडिया में फूट। राष्ट्रीय जनता दल राजद राज्य में अपनी मजबूत स्थिति बनाने की कोशिश में है। इसके लिए पार्टी के नेताओं ने चार संसदीय क्षेत्र में अपनी गतिविधियों को बढ़ा दिया है। इनमें पलामू, चतरा, कोडरमा व गोड्डा लोकसभा सीट शामिल हैं। इन सीटों पर राजद ने लोकसभा चुनाव लड़ने की अपनी दावेदारी की है और इससे संबंधित रिपोर्ट पार्टी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को सौंपी है। पार्टी सूत्रों के अनुसार इस बार अगर राजद की सीटें नहीं बढ़ी तो राजद महागठबंधन से छिटक सकता है। अगर पार्टी की मांगों पर सही तरीके से विचार नहीं हुआ तो राजद अकेले भी चुनाव मैदान में उतर सकता है। बता दें 2019 के लोकसभा चुनाव में राजद को महागठबंधन में चुनाव लड़ने के लिए सिर्फ एक सीट मिला था। इस बार सीन अलग बताया जा रहा है। राजद झारखंड में मजबूत स्थिति हासिल करने की कोशिश कर रहा है। साहेबगंज के थाना को बेहतर थाना अवार्ड। साहेबगंज के मिर्जा चौकी थाने को देश भर में सातवां व झारखंड राज्य में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने सर्वोत्तम थाने के श्रेणीकरण में यह घोषणा की है। मिर्जा चौकी थाना को बेहतर थाना का अवार्ड मिलने पर झारखंड पुलिस मुख्यालय के सभागार में बुधवार को एक समारोह आयोजित कर उस थाने से जुड़ी सभी संबंधित पदाधिकारियों को डीजीपी अजय कुमार सिंह ने प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया है। धन्यवाद।